MIUI 10 8.6.12 Chinese ROM is now available for the Redmi Note 5 Pro Hi friends, Siddhar Thayer from Technobuzz.com Again Xiaomi ने आज फिर से beta version MIUI 10 8.6.12 जो है out कर दिया है याने release कर दिया है और मुझे वो update मिल चुका है मैं अपने फोन में इसको already install कर चका हूँ जैसे कि आप देख पारे हैं तो मैंने काफी सारे वीडियो के दिनों से बनाए है तो काफी लोगों उसको बॉड़ी सारे questions तो मेरे comments में डाल रहे हैं तो आज वो सारे questions में इस वीडियो में clear करने वाला हूँ तो पहले तो मैं आपको दिखा देपा हूँ कि हमारा phone जो है updated है MIUI 10.8.6.12 के साथ मैं आपको सेटिंग्स में और पिचा के दिखा देता हूँ एक बार मॉडल नंबर देखिए अपमारा Redmi Note 5 Pro Redmi phone है all specs में आप देख पा रहे होंगे MIUI 10.8.6.12 बेटा वर्जिन है यह चाइनीज रोम है Android वर्जन 8.1.0 Oreo पे रन कर रहा है और security patch level इसका first of में का है तो आप कुछ बाते हम clear करेंगे इस वीडियो को full end तक दिखेंगे ताकि आपको समझ पाएं कि मैं क्या समझाना चाहरा हूँ और मैं बताऊंगा कि इस रोम को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं यह भी आपको देखना है क्यों काफी साथ लोग बोले थे हमें यह भी बताऊ कि कैसे इंस्टॉल करते हैं तो मैं आज इस वीडियो में वह भी बताऊंगा कि आप सो कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं सब्सक्राइब किजिए technobuzz.net चैनल को और बेल आइकन को तुबाना ना भूले ताकि सबसे पहले लेटेस टेक अपडेट्स आपको मिल सकें तो सरसे पहले बाते हो बता दूँ यह जो है चाइनीज बेटा रूम है यह अभी दो तिन दिन तक और रिलीस होगा और 14 तारीक को ग्लोबल बेटा वर्जन जो है रिलीस हो जाएगा सिर्फ बेटा टेस्टर्स को मिलेगा अगर आप बेटा टेस्टर नहीं है तो आपको न यहां पर उनको बेटा वर्जन मिल जाएगा बट जो बेटा टेस्टर नहीं है उनको क्या है TWRP कस्टम रिकवरी इंस्टॉल करके वो अपडेट को इंस्टॉल करना पड़ेगा तो यह तो हो गई बेटा वर्शन के बार में अब लोग पोश्ट है ओटी अपडेट कब मिले जो कि में डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो डाल रख जहां से आप देखे सको इंस्टॉल कर सकते हैं मैं और डिसमे रण कर रहा हूं यह दिकिए प्लेस्टोर जो है अच्छी तरीके से काम कर रहा है इस तरीके से मैं Google के सारे अप्लिकेशन को अपने फोन में यूज कर र वाज मैंने एक दो फोट्र क्लिक की है इसी डेस्क पर है अपको इस तरीक से नहीं दिख पाएगी यह HDR आप आप नीचे लिखाएगा अपको नीचे लिखाएगा नाओ यू आरे टेवलपर अनलोग इस पर रहा है ठीज़ और दोनिके अधिशनल सेटिंग इंडिशनल कैटिंग पर्मिशन लेनी पड़ेगी अपने फोन को अनलोग करना पड़ेगा बूट्रोड तब जाके आपको ऐसा मिलेगा और साथ यहां पर जो एक आप्षिन है यह देखिए ओ इम अनलोग का यह ग्रे आउट होना चाहिए यह दोनों चीज होने के बाद आपको क्या करना है अपने फोन में टी रॉप कस्टम रिकवरी इंस्टॉल कर लिए अगर आपको नहीं पता है कैसे इंस्टॉल करनी रेग्मी नोट 5 पर में तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडि कर लेना अपने फोन में जो कि मैं ओर रिकर चुका हूं आपको फाइल में दिखा देता हूं स्टॉरिज में यह वह फाइल है सेकेंड लास्ट वाइज और साथी गुगल इंस्टॉल्लर की एपके फाइल आप क्यों इसके सब्सक्रिप्लिक्स को इंस्टॉल कर सकते हैं तो इसको तक आप इंस्टॉल नहीं करेंगे तब तक आपका फोन जो है टी डॉर्प मोड पे नहीं जाएगा तो उसको पिछाने के लिए आपको फोन को सीच आफ कर दिना है आपके फोन को अपने पावर अप यह नहीं स्वावर का बटन और वॉल्यूम ज्यादा करते हैं और जो पावर का बटन था इन दोने को प्रेस करेंगे अपका फोन जो है टी डेवलूर्प मोड पाए देगा मैं दिखाता हूँ आपको टी डेवलूर्प मोड पे तो आप दे सब्सक्राइब करना जूरूर्वी है पर देगाप में जाके अपने सारी फाइल ने सेलेट करेंगे और इसका बैकप ले लिए लेना है बैकप करके स्वाइब करने इससे क्यों होगा क्या अगर आपको MIU 10 पसंद नहीं आता है तो आप इसी ऑप्शन को जो रिश्टोर को सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करके अपने फोन को वापीस पुर्वानी MIU 9 के रोम पे लेकिजा सेथे यह तो होगी पहली बाद यह को करना जूरूरी बैकप दूसरा आपको वाइप पर जाना है एडवांस वाइप पर जाना है यहां पर डाल भी कैश कैश डाटा औ सब्सक्राइब करते हैं मैं करूंगा नहीं क्योंकि मैं अपडेट नहीं कर रहा हूं यह करना जरूरी है आपको और इससे अपको सारा डाटा डिलीट हो जागा आपको यह दिहान रखना है तो आपको बैकप जरूरी लेना है पहले पने फोन का किसी कंप्पूटर पर यह इन फोल्डरों को अपने सेलेट करना है जो आप देख पा रहे हैं आप डाल भी कैश कैश डाटा और सिस्टम मैं करूंगा निकिकिकर चुका हूं बार में आपको दिखा रहा हूं यह आपको करने जो नहीं और इसको करने का नहीं क्या करना है यह जो आप ऑप्शन देख परें इंस्टॉल का इस पर टैप करेंगे और जो अपने फाइल डाउनलोड कि यह वाली लास्ट में है जिप फाइल इसको सेलेक्ट करेंगे और स्वाइब करेंगे फ्लेश करते हैं आप थोड़ी दिर में यह फाइल एक एक लिए फ्लेश होगी और जो एमाई यूटन का जो पीटा वर्जिन है 8.6.12 चैनीज वर्जिन वह आपके फोन में इंस्टॉल हो जाएगा अगर उसके बाद आपको लगता है अपने गोगल के अप्लिकेशन को यूज करते हैं तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिश्चिन में एक लिंक है उस वीडियो को देखके आप गू जो होगी चैनीज में नहीं उसमें कुछ ही अप्लिकेशन चोटे में माइस्टोर हो गया यह थीम हो गया वही चैनीज लैंकर बाकी क्या लैंगविज चैनीज करते हैं इंग्लिश करके अब अस तरीके से फोन के सारे फीचर को फैदा उठा से थे अब देखिए हमारा फोन आएगा यानि कि कुछ तुनों में आने वाला है जो उसके बाद जो है आप इनको इसके सारे के सारे फाइबें उठा पाएंगे अपने फोन में अगर फोन आफ हो जाता है तो आपको कुछ नहीं करना पावर के बटन को दोना है और स्क्रीन को अनलॉक कर देना जिससे फोन फिर से वापिस अपने नमल प्रोसीजर पर आ जाएगा देख पा रहे हैं आपको रीबूट कर दिना है और आपका फोन में यूटन पर अब दे तो उसमें अपने फोन में इंस्टाल करते हैं तो तीन बात नहीं है पहला तो आपके फोन का बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए सेकंड आपके फोन के अंदर टी डेवलो आरपी कस्टम रिकवरी इंस्टाल होनी चाहिए थर्ड आपको इस रिफाइल को सेव करना है और प अब खाल देता हूं एक बार फिर से यह दिखिए हम जो टैन वरिशन है 8.6.12 उसके उपर रं करें इस तरीके साफ पसानी से अपने फोन को अपडेट कर से तो उमीद करता हूं आपको हमारा आज की वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे वीडियो अप्डेट की लिए प्ली